नमस्कार, Kotputli Education में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं पंकज शेरावत उपस्थित हूं आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर। जी हां, India post GDS 2023 result यहां पर जारी कर दिया गया है। रिजल्ट जारी कल रात 11 मार्च को जारी कर दिया गया है। काफ़ी सवाल चल रहे थे आपके रिजल्ट को लेकर, काफ़ी समय से काफ़ी लोग बता भी रहे थे कि इस डेट को आएगा, इस डेट को आएगा, लेकिन मैंने पहले ही कह दिया था कि जब रिजल्ट आएगा तभी उपस्थित होऊंगा, बीच में आपके सामने ऐसे मतलब कि उल्टे पुल्टे वीडियो लेकर नहीं आऊंगा। तो बिल्कुल यहाँ पर रिजल्ट जारी कर दिया गया और आपके सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन लेकर उपस्थित हूँ। रिजल्ट आया है तो काफी विद्यार्थी जिनका हो गया है वो काफी खुश नजर आ रहे हैं, जिनका नहीं हुआ है वो दुखी हैं, क्योंकि परसेंटेज बहुत हाई है, जितना सोचा था उससे कहीं ज्यादा हाई है। और ये मान के चलिए कि इतना परसेंटेज होता भी नहीं है, उतना भी परसेंटेज इसमें देखने को मिल रहा है। तो अभी क्या है, इस लिस्ट के आने के बाद में जितने सवाल हैं सभी का जवाब आपको देने वाला हूं। सेकंड लिस्ट, थर्ड लिस्ट क्या आएंगी उनके बारे में हम बात करेंगे, कब तक आ जाएंगी, अगर आएंगी तो कब तक आ जाएंगी, और जिनका हो चुका है उनको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, किस हिसाब से आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होने वाला है, इन सभी चीजों के बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो में आप अंत तक बने रहें तथा जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका अपना यूट्यूब चैनल Kotputli Education आज ही सब्सक्राइब कर लें। बात करते हैं यहाँ पर इस India post GDS result 2023 के बारे में। देखो, रिजल्ट 11 मार्च देर रात जारी किया गया और रिजल्ट जारी होने के बाद में आपका सवाल है कि रिजल्ट कहां से देखें, तो बिल्कुल आपको यहां पर लिंक अवेलेबल करवा देता हूं डिस्क्रिप्शन में, उसके माध्यम से आप अपना रिजल्ट देख पाएंगे। अपना अपना जो भी स्टेट है, आपने जो भी पोस्ट आपने अप्लाई किया था, वहां एक चीज ध्यान रखें, उसका रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। साइड में स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट, यहां पर इस पर क्लिक करेंगे तो अपने अपने स्टेट के हिसाब से अपनी पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। ये चीज आप ध्यान रखें, उसमें अपना नाम आप चेक कर लेंगे। नाम चेक करने के बाद में अब जब नाम आ रहे हैं यहाँ पर, तो उसमें क्या है कि सभी स्टेट की बात कर रहे हैं, राजस्थान के यहाँ पर, ये तो राजस्थान में देखो यहाँ पर जो परसेंटेज देखने को मिल रहा है ना, सौ, निन्यानवे, अट्ठानवे, इस हिसाब से, यानी कि पचानवे से तो बहुत कम जो पीएच कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनका मतलब कि देखने को मिल रहा है पचानवे से नीचे। लेकिन बहुत से ऐसे विद्यार्थी हैं जिसका लगभग पचानवे से ऊपर ही देखने को मिल रहा है। जितनी परसेंटेज होती नहीं है उतनी भी परसेंटेज देखने को मिल रही है। अब काफी विद्यार्थियों के सवाल यह होंगे कि इतनी परसेंटेज होती नहीं है, तो देखो भैया उसमें क्या है कि आपको परसेंटेज भरना होता है फॉर्म भरते समय, तो काफी विद्यार्थियों ने कुछ भी भर दिया होगा, तो ये चीज आप ध्यान रखें। उस कारण से यहाँ पर परसेंटेज इतनी दिख रही है, वो ऑनलाइन डाटा चेक होकर सीधी सी लिस्ट आ गई। लेकिन अब यहां पे क्या होगा, अब ये जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा ना, इसमें यहां पर लिस्ट में जितने भी नाम आपको जितने दिख रहे हैं फर्जी जो होंगे वो सारे बाहर हो जाएंगे लिस्ट से, क्योंकि ये जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की डेट है 21 मार्च तक है, 21 मार्च 2023, 21 मार्च 2023 तक आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे जिसका भी लिस्ट में नाम है। अब उसमें किसी का तो कैटेगरी गलत आएगा, किसी का कैटेगरी गलत आएगा, किसी का मतलब कि ये मान के चलिए किसी ने जो कैटेगरी अगर लगाया भी है तो किसी का बहुत पुराना सर्टिफिकेट होगा, ये भी समस्या हो सकती है। किसी की परसेंटेज टेंथ की कुछ है लेकिन उसमें भर दी कुछ, ऐसी भी दिक्कत आपको देखने को मिलेगी। तो इन सभी कारणों से फिर उनका क्या है कि वो रिजेक्ट हो जाएगा नाम वहां से, और उसके बाद में चांस बनेंगे आपके सेकंड लिस्ट के। ये चीज आप ध्यान रखें, लिस्टें तो आएंगी, ये तो कंफर्म है भैया, लिस्टें तो आएंगी, क्योंकि बहुत से लोगों ने अपनी जो परसेंटेज होती है यहाँ पर टेंथ की वो तो भरी नहीं होती, जबकि एक्स्ट्रा परसेंटेज जो भी मतलब मन में आए वो भर देते हैं। इस कारण से उनका सभी का नाम यहाँ पर हट जाएगा, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जब होगा उसमें आपको यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट्स दिखाने पड़ेंगे। बात करेंगे हम डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी, लेकिन ध्यान रखिए 21 मार्च 2023 तक आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना है, जिस जिसका लिस्ट में नाम है। लिस्ट कैसे देखनी है मैंने आपको बता दी है। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में। देखो टेंथ की परसेंटेज के हिसाब से है तो टेंथ की मार्कशीट तो आपकी चाहिएगी। दूसरा बात करूं कैटेगरी सर्टिफिकेट, ये चीज आप ध्यान रखें, सीबीएसई सीबीएसई से है, राजस्थान बोर्ड से, तो आपको उसमें सर्टिफिकेट भी चाहिएगा। बात करें यहां पर कि आप मतलब कि किस जाति से हैं, तो आपका जाति प्रमाण पत्र हो गया यहां पर, जिस जिसका जाति प्रमाण पत्र इसने लगाया है वो लगाना पड़ेगा, यहाँ पे भी आपको दिखाना पड़ेगा कि आप इस जाति से हैं, तो उसी हिसाब से तो आपकी कट ऑफ आई है यहाँ पर देखने को मिल रही है। एक बात करें मूल निवास आपको दिखाना पड़ेगा। एक बात करें आपका आधार कार्ड, कुछ खास एक्स्ट्रा मतलब कि डॉक्यूमेंट्स ऐसे चाहिएंगे नहीं। इसमें एक चीज लिखी गई है 21 मार्च से पहले आपको मतलब आपको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाने पड़ेंगे और साथ में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाने हैं। रीजन कहाँ दिया हुआ है ये चीज आप जहां पे आपको वेरीफाई करवाना है डॉक्यूमेंट्स, तो अपने नाम के आगे कॉर्नर ही कॉर्नर में आपको एक स्पेस मिला हुआ है, वहां पे आपका जो एड्रेस दिया हुआ है कि इस जगह पे आपको मतलब कि आपको वेरिफिकेशन करवाना है, तो अपने अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाएंगे, साथ में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं और इनके दो सेट फोटोकॉपी के भी आपको लेके जाने हैं, सेल्फ अटेस्टेड। नोटिस में लिखा हुआ है, नोटिस को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, जो पहला पेज है उसी पे लिखा गया है कि क्या क्या चीजें आपको करनी है। इक्कीस मार्च से पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट्स लाने हैं ओरिजिनल और साथ में दो फोटोकॉपी इनके लेके आने, दो दो फोटोकॉपी मतलब सेट होने चाहिए फोटोकॉपी के, और उन सभी को अटेस्टेड सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, ये चीज आप ध्यान रखें। तो ये चीजें थी मैंने आपको बता दी है, जिसका नाम आ गया उससे रिलेटेड, तो और जिसका नहीं आया उसके लिए सेकंड लिस्ट कब तक आएगी, तो यह प्रोसेस होगा इक्कीस मार्च तक। इक्कीस मार्च से जब प्रोसेस हो जाएगा उसके बाद में छट जाएंगे सारे लोग, कितने बच गए, कितनी सीटें खाली हैं, कितनों का वेरिफिकेशन हुआ, कितने लोगों ने क्या भरा था और क्या नहीं लेके आए हैं, वो क्या डॉक्यूमेंट्स में इशू रहे, उन सभी के बाद में आपकी लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो मार्च ये मान के चलिए इक्कीस के बाद में दो चार दिन बाद में, तो मतलब मार्च का जो एंड है, एंड वीक तक आपको मतलब कि देखने को मिल जाएगी सेकंड लिस्ट, सेकंड में मिलेगी, थर्ड में मिलेगी, ये चीज आप ध्यान रखें। काफी लिस्टें पिछली बार भी देखने को मिली थी, सात से आठ लिस्ट पिछली बार भी देखने को मिली थी, और यहाँ पर भी लिस्टें तो देखने को मिलेंगी क्योंकि काफी गलतियां आपको लिस्ट में देखने को मिल रही है। तो ध्यान रहे, इंतजार करें, और जिसका नाम आया उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना है, जिसका नाम नहीं आया वो इंतजार करें अगली लिस्ट का। लेकिन ऐसा है कि ज्यादा कट ऑफ अंतर देखने को नहीं मिलेगा, नब्बे चला जाएगा, पिचासी चला जाएगा, लेकिन यहाँ पर अभी जो कट ऑफ है वो पचानवे से ऊपर देखने को मिल रही है, ये चीज आप ध्यान रखें। तो आने वाले समय में जो भी अपडेट होंगी आपको चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। अभी की जो अपडेट थी मैंने दे दी। बात करूं कट ऑफ को लेकर, तो यहाँ पर अपने अपने स्टेट की आप जिसने जहां से अप्लाई किया उसका अपना अपना देख लेंगे, ये चीज आप ध्यान रखें। जल्द ही मतलब जो सेकंड लिस्ट आएगी तब आपको और भी चीजें देखने को मिलेंगी। तो आने वाले समय में ऐसे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और हमारे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप जुड़ जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कोई सवाल आपका रह जाता है तो चैनल पर कमेंट कर देना, आपको जवाब मिल जाएगा, या फिर इंस्टाग्राम के माध्यम से आप मुझसे बात कर सकते हैं। Thank you.